नमस्कार दोस्तों, Lalit jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे ऐसी सात गलतियों के बारे में जो अक्सर भाई बहन करते हैं और जिसके कारण से bhoot pret बाधा उनके साथ लग जाती है। तो आखिर कौन सी हैं वो सात गलतियां जिन्हें आप जानें और जानकर आप इनसे छुटकारा पा सकते हैं। गलतियां नहीं करेंगे तो दिक्कत लगेंगी भी नहीं। तो देखिए दोस्तों, जो सबसे पहली गलती है, ये बात माताओं और बहनों पर बहुत सटीक लागू होती है। इसमें क्या है, बाल खुले रखना। अमूमन माताएं और बहनें रात के समय बाल खुले रखती हैं और ऐसे ही सो भी जाती हैं। तो खुले बालों में bhoot pret बाधा बहुत जल्दी लगती है। आप सभी से मैं यह विनती करूंगा कि रात के समय चुटिया बना के सोएं, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अब अगर कभी ऐसी कंडीशन आ जाती है जीवन में कि आपको घर से बाहर जाना है और रास्ते में चौक chauraha पड़ना ही पड़ना है, तो उस समय पर अगर आपने बाल खुले रखे हैं तो bhoot pret बाधा आप पर निश्चित तौर पे लग सकती है। इसीलिए ऐसे समय में चुटिया बनाना अगर संभव नहीं है उस समय में आपके लिए, तो जूड़ा बना लो। बालों में थोड़े से बाल लेके उनकी चुटिया बना लो या गांठ मार लो, क्योंकि खुले हुए बालों में bhoot pret बाधा बहुत जल्दी लग जाती है। इसके पीछे एक राहु की कहानी भी है, शायद आप लोगों ने सुनी हो, मैं आपको बता देता हूँ। जब राहु ने अमृत पान किया था और इसका जब सर कटा था, तो ये जो सर है एक ब्राह्मण के यहाँ पे गिरा था। इस ब्राह्मण ने जो उस पर खून वगैरह लगा था उसे साफ करके रख लिया। जब राहु जब राहु को होश आया तो उसने देखा कि वो कहाँ है। उसने पूछा, आप कौन हो, आप मुझे जानते हो? तो उसने कहा कि आप ऐसे ऐसे इस हालत में थे और मैंने आपको रखा है। तो राहु ने ये नोटिस किया कि इनके सर पे चुटिया है, वो ब्राह्मण थे। तो तब से उन्होंने ये बोला कि जो भी व्यक्ति सर के पीछे चुटिया रखेगा उसको मैं परेशान नहीं करूँगा। और राहु से ही अत्यंत हर तरह की नेगेटिव एनर्जी का जन्म होता है, तो चुटिया रखने का बहुत महत्व है। ये था पहला रीज़न। अब दोस्तों हम बात करते हैं दूसरे रीज़न की। ये बहुत ही ज़्यादा प्रचलन में है कि अगर कोई भी व्यक्ति मीठा खाकर, ख़ास तौर पर अगर वो सफ़ेद रंग का है, घर से बाहर निकलता है, तो उस पर bhoot pret लगने की जो संभावना है वो लगभग सौ परसेंट हो जाती है। क्योंकि चौराहे पर किसी ना किसी प्रकार का या तो उतारा होता है या किसी ना किसी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा होती है, और ऐसे में इस तरह की दिक्कत उसे लगने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अब करना क्या चाहिए, मान लीजिए आपने कुछ मीठा खा लिया, तो या तो कुछ देर रुक जाइए और पानी का कुल्ला करिए, पानी में खुशबू नहीं रहनी चाहिए मीठे की, या फिर कुल्ला करने के कम से कम पंद्रह बीस मिनट बाद, आधे घंटे बाद ही घर से बाहर निकले।
मीठे का जो जुड़ा हुआ एक और कारण है, मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए आपने कोई मीठा परचेज कर लिया, बर्फ़ी ले ली, रसगुल्ले ले लिए, कुछ भी मीठा ले लिया, और आपको अगर ऐसा लगता है कि रास्ते में कहीं ना कहीं शमशान घाट, कब्रिस्तान या कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ पड़ेगी, तो क्या करें, क्योंकि ऐसे में भी ये संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ऐसे में या तो आप उसी में से या थोड़ी सी मिठाई अलग से ले लें और जहाँ भी इस तरीके का स्थान पड़े वहाँ आगे पीछे करके थोड़ा स्थान छोड़ दें कि जी मैं अपनी इच्छा से इस तरीके का सामान यहाँ पे रख रहा हूँ, मैं अनजान बालक हूँ, मुझे तो कुछ पता नहीं है और ये जिसका भी हो इसे ग्रहण कर ले, मुझे परेशान ना करे। ठीक है जी, ये दूसरा रीज़न बता दिया। अब तीसरा रीज़न बताता हूँ आपको। बहुत अत्यधिक सेंट, परफ्यूम, डियो का इस्तेमाल करना नुकसानदेह होता है। भरी दोपहरी में बाहर चले जाना, रात के समय बाहर चले जाना, ये नेगेटिव एनर्जी को बहुत अच्छे से अपनी तरफ खींचता है, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जा अपनी सेंसेस से इसे बहुत जल्दी पकड़ती है। इसीलिए ऐसे समय में जब आप ये डियो परफ्यूम इस्तेमाल करते हैं तो हल्की सुगंध का प्रयोग करें और कम मात्रा में प्रयोग करें तो आपके लिए अच्छा होगा। ऐसी सुगंध बिल्कुल यूज़ ना करें जो बहुत तेज हो कि व्यक्ति कहीं से गुजर जाए तो गुजरने के बाद भी बहुत देर तक उसे स्मेल आती रहे, मतलब परफ्यूम की या डियो की सुगंध आती रहे। ये जो चीज़ें होती हैं ये नुकसानदेह होती हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं चौथे कारण की। चौथा कारण है वो ये बोलता है कि कुछ लोग होते हैं, जब हम सफ़र करते हैं तो लंबा सफ़र होता है तो कहीं ना कहीं टॉयलेट आ ही जाता है, मलमूत्र त्यागने की कंडीशन आ जाती है। अब ऐसे में क्या करें, तो पहले ये चेक कर लें कि जो सुनसान जगह है जहां आप किसी पेड़ के पास ऐसा मलमूत्र त्याग रहे हैं, तो ऐसे में देख लें कि कहीं कोई दो ईंटें तो जुड़ी हुई नहीं रखी, आ, कहीं कोई कब्र तो नहीं है, कोई छोटा सा कोई स्थान थान तो नहीं बना दिया किसी का, यानी कि कोई ना कोई प्रकार की शक्ति है वहाँ पे। तो अब आपका क्या फर्ज बनता है एक साधारण इंसान होने के नाते, आप बोलें कि यहाँ जो भी शक्ति है मैं उसको प्रणाम करता हूँ या करती हूँ, और मैं अनजान बालक हूँ, मैं आपकी शक्ति को प्रणाम करता हूँ, मुझे कुछ नहीं पता, मैं इस वजह से यहाँ पे आया हूँ और मुझसे जो गलती हो मुझे क्षमा कर दीजिए। इस प्रकार से आप क्षमा याचना ज़रूर करें। अगला जो कारण है वो ये बोलता है कि बहुत से लोग आजकल टूरिस्ट प्लेस पे जाते हैं सुनसान जगह पर, और वहाँ एक दूसरे का बहुत तेज़ी से नाम पुकारते हैं और वो जो आवाज़ है वो पलट पलट के आती है, है ना, गूंजती है वो आवाज़, उन्हें बहुत मज़ा आता है ऐसे में। लेकिन अगर ऐसे में अगर कोई ऐसी एनर्जी है, ठीक है, तो उसको लगता है कि उसे पुकारा जा रहा है और वो उस व्यक्ति पे सवार हो जाती है। अब जब वो उस व्यक्ति पे सवार हो जाती है और जब वो खुलती है किसी भगत के सामने जाके, ओझा के सामने जाके, तो वो ये बोलती है इसने मुझे पुकारा था।
और उसको ध्यान ही नहीं होता कि उसने ऐसे कैसे किसी को पुकार लिया, वो बोलता है मैंने तो किसी को नहीं पुकारा। तो इस तरह के खेल ना करें जिससे कि आपको दिक्कत हो जाए। खेल करने के लिए ज़िंदगी में और भी बहुत सारे तरीके हैं। अगले कारण के बारे में आपको बताता हूँ। बहुत से लोग मैंने देखे हैं, पता नहीं उन्हें कौन सी धुन सवार होती है कि चैलेंज कर देते हैं कि मैं देखता हूँ इस पीपल के पेड़ पे कौन सी शक्ति है, या मैं देखता हूँ कि ये शक्ति मेरा क्या बिगाड़ सकती है, ले मैं तो ये काम करके दिखा रहा हूँ या दिखा रही हूँ, मैं देखता हूँ कौन क्या करती है। तो भैया इन्हें कभी चैलेंज मत कर देना इन शक्तियों को, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जा का तो मैं बोलता नहीं हूँ, खैर परेशान तो वो भी आपको इतना कर देगी कि आप सोच नहीं सकते, लेकिन अगर कोई देवी देवता की शक्ति हो गई वहाँ पे, किसी ग्रामीण देवता की भी शक्ति हो गई वहाँ पे, और उसको आपने चैलेंज कर दिया, तो फिर आपको कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि छुटकारा नकारात्मक ऊर्जा से दिलाया जाता है, सकारात्मक ऊर्जाओं से नहीं, क्योंकि आन होती है इनकी। इसीलिए कभी भी चैलेंज ना करें, किसी भी अपने खेल खेल में आके, जोश में आके किसी भी तरीके से चैलेंज ना कर बैठे इन शक्तियों को कि ले यहाँ कोई कुछ नहीं करता, ले मैं करके दिखाता हूँ आज। ऐसा कभी ना करें, इस बात को बहुत विशेष तौर पे ध्यान रखें। अगले कारण के बारे में बात करते हैं, वो है कि रात को किसी सुनसान जगह पर आना जाना पड़ जाता है किसी वजह से हमें, तो क्या करें। कभी भी एक तो ऐसा रास्ता ना चुने जो आप कभी गए ना हो, किसी ने बता दिया ये रास्ता शॉर्टकट है, जाओ इससे चले जाओ। रास्ता वही पकड़े जिससे आप आते जाते हो रेगुलर। रास्ता वो पकड़े जहाँ पे चहल पहल रहती हो, ट्रैफिक मिलने की संभावना हो, गाड़ी मोटर वाहन जाते हो, क्योंकि नकारात्मक ऊर्जाएं सुनसान जगह पर ही ज़्यादा मिलती हैं। एक लास्ट रीज़न मैं आपको बताता हूँ। कई बार आपने देखा होगा चौक chauraha पर काफ़ी सारे जादू टोने उतारे करे जाते हैं। अगर आपका ऐसे किसी उतारे से सामना हो जाए तो क्या करें? सबसे पहली बात तो उससे थोड़ा बच के निकलें, अपने इष्ट देव का मंत्र पढ़ के निकलें, या कोई चालीसा पढ़ते हैं तो वो कर पढ़ के निकलें। ऐसा करें तो उससे आपको नुकसान नहीं होगा। कुछ मैंने देखे हैं नौजवान बच्चे जिनको इस बारे में नॉलेज नहीं होती और वो गए उस पर लात मारते हुए निकलते हैं। ऐसा मेरे पास एक केस आया हुआ है, लात मारते हुए निकलते हैं। देखो, ऐसा जो भी अगर कोई यंगस्टर लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो इतना समझ लीजिए कि अगर आप ऐसा करते हैं तो नकारात्मक ऊर्जाएं जो होती हैं, या मान लीजिए जिस भी चीज़ का उतारा है या कुछ भी किया गया, वो बहुत प्रचंड रूप धारण करती हैं फिर, और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने कब गलती करी और आप पे उस शक्ति का अटैक कब हुआ और आप अपने जीवन में किस किस रूप से परेशान हुए, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो जानबूझ के तो लात ऐसी चीज़ों पे कभी भी ना मारे कि मैं ये करके दिखा दूंगा, ये कुछ नहीं होता, ये सब फालतू की चीज़ें होती हैं, मैं तो साइंस साइड से पढ़ता हूँ, या अपनी एजुकेशन के घमंड में इस तरीके का कोई भी काम ना करें जिससे कि आपको अनजाने में एक बहुत बड़ा दुष्परिणाम झेलने को मिले। तो दोस्तों, आज हमने बात करी कुछ ऐसे कारणों की, ऐसी गलतियों की जो जाने अनजाने में भाई बहन कर जाते हैं और नुकसान झेल बैठते हैं। तो ऐसी गलतियां ना करें। दोस्तों, इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक पहुंचाइए ताकि वो इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और अगर आप हमारे चैनल Lalit jyotish samadhan पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की जानकारियाँ, मंत्रों से जुड़ी जानकारियाँ, इस तरह की जानकारियाँ आपको सबसे पहले मिल सकें। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।